नमस्कार, मैं NavinKushwaha यस एकेडमी में आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज हम एक छोटा सा वीडियो गगनयान मिशन के बारे में हम जानकारी हासिल करेंगे कि क्यों है ये चर्चा में है। तो क्या है गगन मिशन, आज पूरा विस्तार से इसके बारे में देखेंगे। तो चर्चा में अभी हाल फिलहाल क्यों है, 27 फरवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गगनयान मिशन पर भेजने वाले अंतरिक्ष यात्रियों का नाम घोषित किया है। और वो अंतरिक्ष यात्री कौन है, ये चार नाम आपके सामने हैं, जो group captain Prashanth Balakrishna Nair, group captain Ajit Krishnan, group captain Angad Pratap और विंग कमांड शुभांशु शुक्ला। ये कुल चार लोगों का नाम अनाउंस हुआ है, जिसमें तीन कैप्टन हैं और एक विंग कमांडर है। ठीक है, जो ये 27 फरवरी को प्रधानमंत्री मोदी जी ने अनाउंस किया है। ये चर्चा में क्यों है, क्योंकि इनका चार नाम जनों का नाम अनाउंस किया है इसलिए। अब क्या है गगन मिशन, एक सवाल पूछा जा सकता है बहुत सारी परीक्षाओं में। तो भारत का यह पहला मानव अंतरिक्ष मिशन है, याद रखिएगा, मानव अंतरिक्ष मिशन। इस मिशन में मनुष्य भी जाने वाले हैं और किस तरह से है, तो इस मिशन के तहत तीन लोगों के दल को तीन दिन के लिए अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। याद रखिए कितने लोगों को, तीन लोगों को तीन दिन के लिए भेजा जाएगा, जो मिशन पृथ्वी से 300 से 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी का चक्कर लगाएगा और उसे वापस भी लाना है। उस हिसाब से यह शेड्यूल सेट किया गया है। इसके बाद दल को सुरक्षित पृथ्वी में वापस भी लाना है, ये डिसाइड किया गया है। और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्था इसरो द्वारा वर्ष 2025 में लॉन्च करने की योजना बनाई है। अब 2025 में बनाई है, अभी से अनाउंस किया है, तो इसकी प्रैक्टिस करवाई जाएगी। और प्रैक्टिस के लिए रसिया हमारे साथ जुड़ा हुआ है, रसिया मदद कर रहा है इस चीज़ के लिए। तो ये 2025 तक में लॉन्च किया जाएगा। तारीख नहीं बताई गई है, लेकिन 2025 में कंप्लीट होगा। ठीक है दोस्तों, तो CurrentAffairs में बहुत अच्छा सवाल बन सकता है। इसका उद्देश्य पृथ्वी की निचली कक्ष, लोअर ऑर्बिट जो बोलते हैं, मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन शुरू करने के लिए स्वदेशी क्षमता का प्रदर्शन करना है। ठीक है, अब ये पृथ्वी की निचली कक्षा एल ई ओ क्या चीज है, तो देखते हैं। यह अंतरिक्ष का वह क्षेत्र है जहां उपग्रह पृथ्वी की सतह के सबसे निकट परिक्रमा करते हैं, ठीक है। और इस सामान्य पृथ्वी, सामान्यतः पृथ्वी से 160 से 2000 किलोमीटर के बीच ये माना जाता है। मतलब कि ये पृथ्वी से 160 से 2000 किलोमीटर के बीच के दायरे में ये सेट किया जाता है, ठीक है, अपने अपनी तरह से। वायुमंडल के खिंचाव के कारण उपग्रह 160 की कमी के नीचे परिक्रमा नहीं कर पाता। ये भी याद रखिएगा कि जब पृथ्वी की सतह से 160 किलोमीटर के नीचे वो परिक्रमा नहीं करता, इसलिए उसे 160 किलोमीटर से ऊपर ही रखा जाता है। इसलिए भारत 300 से 400 किलोमीटर के बीच में रखने का निश्चय किया है। और इसके उपग्रह की कक्षीय अवधि 90 मिनट से 2 घंटे के बीच होती है, ठीक है, जो टाइमिंग जोन डिसाइड किया है। यह आकार में गोलाकार या अंडाकार हो सकता है, गोल भी परफेक्ट हो सकता है या अंडाकार भी हो सकता है। आप सभी जानते हैं पृथ्वी के गोलाकार को। और ये जो कक्षा बताई गई है आपको, तो यह कक्षा में दूरसंचार, तस्वीरें लेने वाले, जासूसी जासूसी जैसे कार्यों के लिए उपग्रह लॉन्च किया जाता है। मतलब ये 160 से 2000 के बीच की बात हो रही है। तो दूरसंचार हो गए, तस्वीर, फोटोग्राफी और कुछ खुफिया जानकारियों के लिए यहाँ पर इस लेवल पर उपग्रह छोड़े जाते हैं। आगे देखते हैं कि भारत का अंतरिक्ष स्टेशन। तो देखिए, भारत का खुद का अंतरिक्ष स्टेशन अभी है नहीं, लेकिन उसके लिए एक डेट डिसाइड की गई है, ये भी ए, साल डिसाइड किया गया है कि वर्ष 2025 तक भारत स्वयं का अंतरिक्ष स्टेशन लॉन्च करने की योजना बना के बैठा है, ठीक है। तो 2035 तक भारत स्वयं का अंतरिक्ष स्टेशन एक लॉन्च करेगा, ठीक है। ये सबसे बहुत बड़ी महत्व की न्यूज़ है और ये हमारे सवाल में पूछा जाएगा। इससे एलईओ में लगभग 400 किलोमीटर की ऊंचाई स्थापित किया जाएगा। और इसकी आवश्यकता क्यों है? तो इसकी आवश्यकता ऐसा है कि gaganyaan मिशन की सफलता के बाद इसे लॉन्च करना महत्वपूर्ण हो गया है। अब जैसे हम लॉन्च कर रहे हैं, उसे वापस भी लाना है और मनुष्य को भेजना है तो उसे वापस भी लाना है, किस तरह प्रयोग किया जाएगा, ये सारी चीज़ें इसमें देखी जानी है। इसके माध्यम से भारत अंतरिक्ष की संभावनाओं का सहभागी बनेगा, ठीक है, ये एक याद रखिएगा।
वर्तमान में अंतरिक्ष स्टेशन, तो अभी हाल फिलहाल में अंतरिक्ष स्टेशन किनके हैं और कौन से हैं? तो वर्तमान में दो अंतरिक्ष स्टेशन हैं जो पृथ्वी का चक्कर लगा रहे हैं। एक तो नासा के नेतृत्व वाला अंतरिक्ष अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन है जो नासा का खुद का है, और एक चाइना का है, चीन का, तियानगोंग, तियानगोंग। ये दो अंतरिक्ष स्टेशन, एक नासा का और एक चीन का अंतरिक्ष स्टेशन है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको जानकारी मिल गई होगी गगनयान के बारे में। तो ये जो गगन मिशन है इसके लिए जितने भी ये गगन CurrentAffairs बन सकते हैं वो आप आसानी से याद रखिएगा, क्योंकि चार से पांच CurrentAffairs अलग-अलग तरीके से इसमें से बन सकते हैं, तो आप उसे अच्छी तरह से देखिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए।